हिंदु धर्म में भगवान गणेश की सबसे पहले पूजा करने का विधान है किसी भी पूजा की सुरुवात करने से पहले भगवान गणेश की पूजा करना चाहिए जो भी ब्यक्ती भगवान गणेश की स्रद्धा पूजा उपासना करते हैं उनके सभी संकट दूर हो जाते हैं साथ ही घर में सुक संब्रिद्धी आती है लेकिन भगवान गणेश ची की पूजा करने से पहले इन बातों का ध्यान जरूर रखे अगर इनकी पूजा में कोई भूल चूक होती है तो उस भ्यक्ती के लिए असुब होता है इसलिए भगवान गणेश की मूर्ती खरीदने और इस्थापित करने के समय भी विशे सावधानिया बरतनी चाहिए लेकिन बीडियो सुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आभी तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो सस्क्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे शेयर करेंगे घर में भगवान गणेश की मूर्ती तभी इस्थापित करें जब आप रोजाना उनकी पूजा और प्रातना कर सकें अगर आप ऐसा करने से सक्चम नहीं है तो घर में मूर्ती इस्थापित न करें जिस मूर्ती में दाई तरप सुण हो उसे न खरी दें क्योंकि भगवान गणेश की इस रूप की पूजा का विशेश नियम निष्ठा है जिसका निर्वहन करना असान नहीं है जब भी घर में मूर्ती इस्थापित करें तो यह सुनिचित करने की उनका मुख्य द्वार की ओर हो सयन कक्च में भूल कर भी भगवान गणेश की प्रतिमा इस्थापित न करें कुछ लोग सीड़ी के नीचे पूजा घर बना लेते हैं ऐसा बिलकुल भी न करें और नहीं इस अस्थान पर भगवान गणेश की मूर्ती इस्थापित करें मा लच्मी की मूर्ती भगवान गणेश की दाहिनी ओर रखें मा लच्मी आदि सकती है जो की भगवान गणेश की मा है इसलिए भूल कर भी मा लच्मी की मूर्ती भगवान गणेश की बाई ओर न रखें तो मित्रों ये जानकारी कैसी लगी कमेंट में चरूर बताएं फिर मिलेंगे किसी और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्य भार